सभी किसान भाइयों का आपके अपने YouTube channel Vijesh agriculture में स्वागत है। सभी किसान भाइयों को मैं नमस्कार। आज हम बात करेंगे Bayer कंपनी के Regent 5 SC insecticide के बारे में और साथ ही जानेंगे इसके मोड ऑफ एक्शन के बारे में, यानी ये कार्य कैसे करता है और इसका उपयोग हम कौन-कौन सी फसलों पर कर सकते हैं एवं इसके डोज के बारे में, यानी एक एकड़ में कितना एमएल तक डालना है, ये कौन-कौन से कीटों एवं इल्लियों पर नियंत्रण करता है। साथ ही जानेंगे इसके रिजल्ट टाइम के बारे में, यानी इसका असर हमारी फसल पर कितने दिनों तक रहता है एवं इसके प्राइस जानेंगे और भी महत्वपूर्ण जानकारियाँ। किसान भाई, अगर आप Vijesh Agriculture पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ लाइक एवं सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे खेती संबंधित कोई भी जानकारी का नोटिफिकेशन आप तक जल्द पहुंचे। सबसे पहले हम बात करेंगे Regent Insecticide के मोड ऑफ एक्शन के बारे में, यानी ये कार्य कैसे करता है। तो यह आर्थिक रूप से महत्वपूर्ण कीटों की एक विस्तृत श्रृंखला के खिलाफ कम खुराक में फसल में अत्यधिक कीट व इल्लियों को नियंत्रण करने का कार्य करती है। अगर इसकी महत्वपूर्ण विधि की बात करें तो कीटनाशक के अन्य वर्गों के लिए कीटों को नियंत्रित करने की अनुमति देती है, जिससे कीटों व इल्लियों की मृत्यु हो जाती है। इसके बाद हम बात करेंगे इसके टेक्निकल कंटेंट के बारे में। तो इसमें एक ही प्रकार का टेक्निकल शामिल है, वो है फाइप्रोनिल फाइव एस सी, यानी पाँच परसेंट डब्ल्यू डब्ल्यू फार्मूलेशन में आता है। इसके बाद हम बात करेंगे इसका उपयोग हम कौन-कौन सी फसलों पर कर सकते हैं। तो मुख्य रूप से कपास, गन्ना, धान, पत्ता गोभी, मिर्च फसलों पर हम इसका उपयोग कर सकते हैं। इसके बाद हम बात करेंगे इसके डोज के बारे में। तो इसे पंद्रह लीटर वाले पंप में तीस एम एल तक मिक्स करके इसका हमें छिड़काव करना है। इसके बाद हम बात करेंगे Regent Insecticide कौन-कौन से कीटों पर नियंत्रण करता है। तो ये मुख्य रूप से stem borer, leaf folder, fruit borer, aphids, brown plant hopper, white fly, early shoot borer, diamond back moth एवं सभी तरह के थ्रिप्स पर बेहतर नियंत्रण करता है। अगर इसके रिजल्ट टाइम की बात करें तो 10 से 15 दिनों तक बेस्ट रिजल्ट देखने को मिलेगा। अगर Regent Insecticide के प्राइस के बारे में अगर बात करें तो 250 एम एल का पैक चार सौ रुपये के समथिंग मार्केट में अवेलेबल रहता है। थोड़ा बहुत प्राइस लोकेशन के अनुसार ऊपर नीचे देखने को मिल सकता है। किसान भाई, अगर आपको Regent 5 SC insecticide के बारे में अगर जानकारी सही लगी हो तो प्लीज़ लाइक एवं सब्सक्राइब ज़रूर करें।